नवस्कार मद्यप्रदेश के महंती किसान भाईयों बहनों को मेरा कोटी कोटी प्रणाम मद्यप्रदेश के कौने कौने से किसान साथी एकत्र हुए है राइसेन में एक साथ इतने किसान आये है डिजीटल तरीके से भी हजारों किसान भाईबेन हमारे साथ जुड़े हैं मैं सभी का स्वागत करता हूँ बीते समय में ओले गिरने प्राकुरुतिक आपदा की वजह से MP के किसानों का नुक्सान हुआ है आज इस कारकम में मध्यप्रदेश के ऐसे 35 लाख किसानों के बैंक खातों में 1600 करोड रुपिये ट्रांस्फर किये जा रहे हैं कोई बिचोलिया नहीं, कोई कमिशन नहीं, कोई कट नहीं, कोई कटकी नहीं सीधे किसानों के बैंक खातों में मदद पहुँच रही है टेकनोलोजी के कारण ही ये संबव हुआ है और भारत ने बीते 5-6 वर्षों में जो ये आधुनिक व्यवस्ता बनाई है उसकी आज पूरी दुनिया में चर्चा भी हो रही है और उसमें हमारे देश के युवा टेलन का बहुत बड़ा योगदान है सात्यों आज यहां इस कारकम में भी कई किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड सोंपे गए हैं पहले किसान क्रेडिट कार्ड हर कोई किसान को नहीं मिलता था हमारी सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा देश के हर किसान के लिए उपलब्द कराने के लिए हमने नियमों में भी बढ़लाव किया है अब किसानों को खेती से जुड़े कामों के लिए आसानी से आवश्यक पुण्जी मिल रही है इसमें उन्हें दूसरों से ज्यादा ब्याज पर कर्द लेने की मजबूरी से भी मुक्ति मिली है साथियों आज इस कारकम में बंडारान, कोल स्टोरेज, यह वेर हाउसिंग, कोल स्टोरेज इस से जुड़े इंफास्रक्टर और अन्य सुविधाओं का लोकारपन और सिलान्याज भी हुआ है यह बात सही है कि किसान कितनी भी मेहनत कर ले, लेकिन फल, सबजियाँ, अनाच उसका अगर सही भंडारान न हो, सही तरीके से न हो, तो उसका बहुत बड़ा नुक्सान होता है और यह नुक्सान सिर्फ किसान का ही नहीं, यह नुक्सान पूरे हिंदुस्तान का होता है एक अनुमान है कि करीब करीब एक लाग करोड रुपिय के फल, सबजियाँ और अनाच हर साल इस वजह से बरबाद हो जाते हैं लेकिन पहले इसे लेकर भी बहुत ज्यादा उदासिंता थी अब हमारी प्रात्मिक्ता बंडारण के नए केंद्र, कोल्ड स्टोरेज का देश में विशाल नेटवर्क और उससे जुड़ा इंस्पास्ट्रक्टर बनाना ये भी हमारी प्रात्मिक्ता है मैं देश के व्यापारी जगत को उद्यक्त जगत से भी आगरा करूँगा कि बंडारण की आधुनिक व्यवस्ताएं बनाने में, कोल्ड स्टोरेज बनाने में, फूर्ड प्रोसेशिंग के नए उप्रम लगाने में हमारे देश के उद्योग और व्यापार जगत के लिएकों लोगों ने भी आगे आना चाहिए सारा काम किसानों के सर पे मर देना, ये कितना उचीत है, हो सकता है, आपकी कमाई थोड़ी कम होगी, लेकिन देश के किसान का, देश के गरीब का, देश के गाउं का भना होगा साथियों, भारत की क्रशी, भारत का किसान, अब और पिछडे पन में नहीं रह सकता दुनिया के बड़े बड़े देशों के किसानों को, जो आधुनिक सुविदा उपलबता है, वो सुविदा भारत के भी किसानों को मिले इसमें अब और देर नहीं की जा सकती, समय हमारा इंतजार नहीं कर सकता तेजी से बदलते हुए वैश्विक परिद्रश में भारत का किसान, सुविदाओं के भाव में, आधुनिक तौर तरीकों के भाव में आज सहाय होता जाए ये स्थिती स्विकार नहीं की जा सकती पहले ही बहुत देर हो चुकी है जो काम 25-30 साल पहले हो जाने चाहिए थे वो आज करने की नौबत आई है पिछले छे साल में हमारी सरकार ने किसानों की एक एक जरूरत को ध्यान में रखते हुए अनेक महत्वकून कदम उठाए हैं इसी कड़ी में देश के किसानों की उन मांगों को भी पूरा किया गया है जिन पर बर्सों से बर्सों से सिरफ और सिरफ मन्थन चल रहा था बीते कई दिनों से देश में किसानों के लिए जो नए कानून बने आज कल उसकी चर्चा बहुत है एक क्रिशी सुधार ये कानून रातो रात नहीं आये है पिछले बीस बाइस साल से इस देश की हर सरकार ने राज्यों की सरकार ने इस पर व्यापक चर्चा किये है कम अधिक सभी संगडरोन ने इन पर मिमर्ष किया है देश के किसानों के संगठन कुशी एक्सपर्ट्स कृषी अर्थसास्त्री कृषी वैज्ञानी हमारे यहां के प्रोग्रेसिव किसान भी लगातार कृषी खेत्र में सुधार की मांग करते आये है सच्पुच मैं तो देश के किसानों को उन लोगों से जबाब मांगना चाहिए जो पहले अपने गोशना पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे वकालत करते थे और बड़ी बड़ी बाते करके किसानों के वोट बटोरते रहे लेकिन अपने गोशना पत्र में लिखे गए बातों को भी पूरा नहीं किया सिरब इन मांगों को टालते रहे क्योंकि किसानों की प्रात्रिक्ता नहीं था और देश का किसान इंतजार ही करता रहा अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाए तो उनके पुराने बयान सुने जाए पहले जो देश की कृशी ववस्ता संभाल रहे थे ऐसे माहनुभावों की चिठियां देखी जाए तो आज जो कृशी सुधार हुए है वो उनसे अलग नहीं है वो जिन चीजों का वादा करते थे वही बाते इन कृशी सुधारों में की गई है मुझे लगता है उनको पीड़ा इस बात से नहीं है कि कृशी कानूनों में सुधार क्यों हुआ उनको तकलिफ इस बात में है कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे वो मोधी ने कैसे किया मोधी ने क्यों किया मुहदी को इसका क्रेडिट कैसे मिल जाए मैं सभी राजनितिक दलों को हाज जोड के कहना चाहता हूँ आप सारा क्रेडिट अपने पास रख लीजिए आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिट देता हूँ मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए सम्रुद्धी चाहिए किसानी में आधुनिक्ता चाहिए आप कृपा करके देश के किसानों को बरगलाना चोड दीजिए उन्हें ब्रमीत करना चोड दीजिए साथ क्यों ये कानून लागू हुए छे साथ महने से जादा समय हो चुका है लेकिन अब अचानक ब्रह्म और जूट का जाल बिछा कर अपनी राज़ितिक जमीन जोतने के खेल खेले जा रहे हैं किसानों के कंधे पर बंदुण रखकर वार किये जा रहे हैं आपने देखा होगा सरकार बार बार पूछ रही है मिटिंग में भी पूछ रही है पब्लिकली पूछ रही है हमारे क्रिशी मंत्री टीम इंटर्वू में कह रहे हैं मैं खुद बोल रहा हूँ कि आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत है बताईए जो भी दिक्कत है वो आप बताईए तो इन राजनीतिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता और यही इन दलों की सच्चाई है साथियों जिनकी खुद की राजनीतिक जमीन खिस गई है वो किसानों की जमीन चली जाएगी किसानों की जमीन चली जाएगा का डर दिखा कर अपनी राजनीतिक जमीन खोज रहे हैं आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले हैं जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया ये देश को याद रखना जरूरी है मैं आज देश स्वास्यों के सामने देश के किसानों के सामने इन लोगों का कच्चा चिठा भी देश के लोगों के सामने मेरे किसान भाई और बहनों के सामने आज मैं खुला करना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ साथियों किसानों की बाते करने वाले लोग आज जूटे आंसु बहाने वाले लोग कितने निर्दरी हैं इसका बहुत बड़ा सबूत है स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट स्वामिनाथन कमिशन की रिपोर्ट आई लेकिन ये लोग स्वामिनाथन कमिटी की सिफारिशों को आठ साल तक दबा कर बैठे रहे किसान अंदोलन करते थे प्रदर्शन करते थे लेकिन इन लोगों के पेट का पानी नहीं लिहला इन लोगों ने ये सुनिश्चित किया कि इनकी सरकार को किसान पर जाना खर्च न करना पड़े इसलिए इस रिपोर्ट को दबादो इनके लिए किसान देश की शान नहीं इन्होंने अपनी राजनीती बढ़ाने के लिए किसान का समय समय पर इस्तमाल किया है जब कि किसानों के लिए संबेदंसिल किसानों के लिए समर्पित हमारी सरकार किसानों को अन्रदाटा मानती है हमने फाइलों के धेर में फैंक दी गई स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट बहार निकाला और इसकी सिफारे से लागों की किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP हमने दिया साथियों हमारे देश में किसानों के साथ दोखा गड़ी का एक बहुत ही बड़ा उदारन है कॉंग्रेश सरकारों के द्वारा की गई कर्ज माफी जब दो साल पहले मद्द प्रदेश में चुनाव होने वाले थे तो कर्ज माफी का वाइदा किया गया था कहा गया था कि सरकार बनने के दस दिन के भीतर सारे किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा कितने किसानों का कर्ज माफ हुआ सरकार बनने के बाद क्या क्या बहाने बताए गए ये मद्द प्रदेश के किसान मुझसे भी जादा अच्छी तरह जानते हैं राजस्तान के लाखों किसान भी आज तक कर्ज माफी का इंतजार कर रहे हैं किसानों को इतना बड़ा दोखा देने वालों को जब मैं किसान हिद की बात करते देखता हूं तो मुझे बड़ा अश्यर होता है ये कैसे नोग है क्या राजनिती इस हथ तक जाती है क्या कोई इस हथ तक छल कपड कैसे कर सकता है और वो भी भोले भाले किसानों के नाम पर किसानों को और कितना दोखा देंगे ये लोग हर चुनाव से पहले ये लोग करज माफी की बात करते है और कर्जमा भी कितनी होती हैं, सारे किसान इससे कवर होते हैं क्या, जो छोटा किसान कभी बैंक का दर्वाजा नहीं देखा है, जिसने कभी कर्ज नहीं लिया, उसके बारे में क्या कभी एक बार भी सोचा हैं इन लोगों ने, और नया पुराना हर अनुभव ये बताता है कि जितनी ये गोशना करते हैं, उतनी कर्जमाफी कभी नहीं करते हैं, जितने पैसे ये बेजने की बात कर रहते हैं, उतने पैसे किसानों तक कभी पहुँचते ही नहीं हैं, किसान सोचता था कि अब तो पुरा कर्ज माफ होगा, और बडले में उसे मिलता था बैंकों का नोटिस और गिरपतरी का वारेंट, और इस कर्ज माफी का सबसे बड़ा लाप किसे मिलता था? इन लोगों के करीबियों को, ना ते रिष्टेदारों को, अगर मेरे मिडिया के मित्र अगर थोड़ा खंगा लेंगे, तो ये सब आठ दस साल पहले की रिपोर्ट में उन्हें पूरी तरह कच्चा चिठा मिल जाएगा, ये यही उनका चरीत्र रहा है, किसानों की राजनीती का दम भरने वालों ने, कभी इसके लिए आंदोलन नहीं किया, प्रदर्शन नहीं किया, कुछ बड़े किसानों का कर्च, दस साल में एक बार माप हो गया, इनकी राजनीती रोटी सिख गई, काम पूरा हो गया, फिर गरीब किसान को कौन पुष्टा है, बोर्ट बेंक की राजनीती करने वाले इन लोगों ने, और इन लोगों को देश अब भली भाती जान गया है, देश देख रहा है, देश हमारी नियत में गंगा जल और मान नर्वदा के जल जसी पवित्रता भी देख रहा है, इन लोगों ने दस सान में एक बार कर्ज माफी करके लगबग पचास हजार करोर रुपिये देने की बात कही, दस सान में एक बार पचास हजार करोर, हमारी सरकार ने जो पी-एम किसान सम्मान योजना शुरू की है, उसमें हर साल किसानों को लगबग 75,000 करोर रुपिये मिलेंगे, यानि दस सान में लगबग 75,000,000 करोर रुपिया किसानों के बैंक खातों में सीधे ट्रांसपर, कोई लिकेज नहीं, किसी को कोई कमिशन नहीं, कट कल्चर का नामों निशान नहीं, साथ क्यों, अब मैं देश के किसानों को याद दिलाऊंगा, यूरिया की, याद करिए, साथ आठ साल पहले, यूरिया का क्या होता था, क्या हाल था, रात रात बर किसानों को, यूरिया के लिए कतारों में खड़े रहना पड़ता था, क्या ये सच नहीं है कई स्थानों पर यूरिया के लिए किसानों को लाटी चाग की खबरें आम तोर पर आती रहती थी यूरिया की जम करके काला बजारी होती थी होती थी नहीं होती थी किसान की फसल खाट की किलत में बरबाद हो जाती थी लेकिन इन लोगों का दिल नहीं पसीश्ता था क्या ये किसानों पर जुल्म नहीं था अत्याचार नहीं था आज मैं ये देखकर हैरान हूँ कि इन जिन लोगों की वज़त से ये परिस्तित्य पैदा हुई वो आज राजनीती के नाम पर खेती करने निकल पड़े हैं साथ क्यों क्या यूरिया की दिक्कत का पहले कोई समाधान नहीं था अगर किसानों के दुख दर्द उनकी तकलिफों के परती जराबी सम्वेजना होती तो यूरिया की दिक्कत होती ही नहीं हमने ऐसा क्या किया कि सारी परेशानी खत्म हो गई है आज यूरिया की किलती खबरे नहीं आती यूरिया के लिए किसानों को लाठी नहीं खानी पड़ती हमने किसानों की इस तकलीप को दूर करने के लिए पूरी इमानदारी से काम किया हमने काला बजारी रोकी चार पर नकेल कसी, हमने सुनिश्चित किया कि यूरिया किसान के खेत में ही जाए, इन लोगों के समय में सबसीडी तो किसान के नाम पर चड़ाई जाती थी, लेकिन उनका लाब कोई और लेता था, हमने ब्रस्णाचार के जुगल बंदी को भी बंद कर दिया, हमने यूरिया की सो प्रतिशन निम्कोटिंग की, देश के बड़े बड़े खात कारखाने, जो तकनीक पुरानी होने के नाम पर बंद कर दिये गए थे, उन्हें हम फिर से शुरू करवा रहे हैं, अगले कुछ साल में, यूपी के गोड़कपूर में, बिहार के बरोनी में, जारखन के सिंद्री में, ओडिसी के तालचेर में, तेलंगना के रामा गुंदम में, आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स शुरू हो जाएंगे, 50-60,000 करोड रुपिये, सिर्फ इस काम के लिए खर्च किये जा रहे हैं, ये आधुनिक फर्टिलाजर प्लांट्स रोजगार के लाखों नए अवसर प्यादा करेंगे, भारत को यूरिया उत्पादन में, आत्मनिर भर बनाने में मदद करेंगे, दूसरे देशों से यूरिया मंगवाने पर भारत के जो हजारों करोड रुपिये खर्च होते हैं, उन्हें कम करेंगे, साथ क्यों, इन खात कारखानों को सुरू करने से, इन लोगों को पहले कभी किसी ने रोका था, किसी ने मनाने किया था, किसी ने नहीं कहा था, नई टगनावरजी मत लगाओ, लेकिन ये नियत नहीं थी, नीती रही थी, किसानों के प्रती निष्ठा भी नहीं थी, किसान से जूठे वाइदे करने वाले सत्ता में आते रहो, जुठे वादे करते रहो, मलाई खाते रहो, यही इन लोगों का काम रहा है, साथियों, अगर पुरानी सरकारों को चिन्ता होती, तो देश में सो के करीब बड़े सिंचाई प्रोजेक्ट दसकों तक नहीं लटकते, बाद बनना शुरू हुआ तो पची सो साल तक बनी रहा है, बाद बन गया तो नहरे नहीं बनी, नहरे बन गई तो नहरों को आपस में जोड़ा नहीं गया, और इसमें भी समाएं और पैसे दोनों की जम करके बरबादी की गई है, अब हमारी सरकार हजारों करोड रुपिये खर्च करके इन सिचाई परियोजनाओं को मिशन मोड में पुरा करने में जुटी है, ताकि किसान के हर खेत में पानी पहुँचाने की हमारी इच्छा पुरी हो जाए, साथ किसानों की इन्पुट कॉस्ट कम हो, लागत कम हो, खेती पर होने वाली लागत कम हो इसके लिए भी सरकार ने निरंतर प्रयास किये हैं, किसानों को सोलर पंप बहुती कम कीमत पर देने के लिए देशबर में बहुत बड़ा अभियान चलाये जा रहा है, हम अपने अन्दाता को उर्जा दाता भी बनाने के लिए काम कर रहे हैं, इसके अलावा हमारी सरकार अनाज पैदा करने वाले किसानों के साथ ही मदुमक्थी पालन, पशू पालन और मचली पालन को भी उतना ही बढ़ावा दे रही है, पहले की सरकार के समय देश में शहद का उत्पादन करीब 76,000 मेट्रिक टन, 76,000 मेट्रिक टन होता था, अब देश में एक लाग विस हजार मेट्रिक टन से भी जादा शहद हनी का उत्पादन हो रहा है, 1,76,000 देश का किसान जीतना शहद मदू पहले की सरकार के समय निर्याद करता था, आज उतसे दो गुना शहद निर्याद कर रहा है, साथियों, एक्सपर्ट कहते हैं कि एगरिकल्चर में मचली पालन वो सेक्टर हैं, जिसमें कम लागत में सबसे ज़्यादा मुनाफ़ा होता है, मचली पालन को बढ़ावा देने के लिए हमारी सरकार ब्लू रिवॉलुशन स्किम चला रही है, कुछ समय पहले ही बीस हजार करोड रुपी की प्रधान मंत्री मच्ष संपदा योजना भी शुरू की गई है, इनी प्रयासों का ही नतीजा है कि देश में मचली उत्पादन के पिछले सारे रेकोर्ड तूट गए चुके हैं, अब देश अगले तीन-चार साल में मचली निर्यात को एक लाग करोड रुपे से ज़्यादा करने के लक्ष पर काम कर रहा है, भाई और बहनों हमारी सरकार ने जो कदम उठाए हमारी राचे सरकारों ने जो कदम उठाए और आज देख रहे हैं मद्दबजेस में किस प्रकार से किसानों की भलाई के लिए काम हो रहे हैं, वो पूरी तरह किसानों को समर्पित है, अगर मैं वो सारे कदम गिनाने जाओं, तो शायद समय बहुत कम पड़ जाएगा, लेकिन मैंने कुछ उधारण इसलिए दिये, ताकि आप हमारी सरकार की नियत को परक सके, हमारे ट्रैक रिकोर्ड को देख सके, हमारे नेक इरादों को समझ सके, और इसी आधार पर, मैं विशवास से कहता हूँ, कि हमने हाल में जो कुरुशी सुधार किये हैं, उसमें और विशवास का कारण ही नहीं है, जूट के लिए कोई जगए ही नहीं है, मैं अब आपसे कुरुशी सुधारों के बार बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूंगा बार बार उद जूट को दोराये जा रहा है जोर जोर से बोला जा रहा है जहां मोका मिले वहां बोला जा रहा है बिना सिर पर बोला जा रहा है जैसे मैंने पहले कहा था स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामिनासन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की ठेख हम भी नहीं करते कि टेर्ट हमने तो अइसा नहीं के हमने तो लागू की दूसरा यह हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की गोशना करती है इससे किसान को भी आसानी होती है उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है वो कुछ बदलाव करना चाहता है तो उसे सुविधा होती है साथियो छे महिने से जादा का समय हो गया जब ये कानून लागू किये गया ये कानून तो लागू हो चुके थे छे महिने पहले हो चुके थे कानून बनने के बाद भी वैसे ही MSP की गोशना की गई जैसे पहले की जाती थी कोरोना महमारी से लड़ाई के दौरान भी ये काम पहले की तरक किया गया MSP पर खरीदी भी उनी मंडियों में हुई जिनमें कानून बनने से पहले होती थी कानून बनने के बाद भी मही हुई अगर कानून लागू होने के बाद भी MSP की गोशना हुई MSP पर सरकारी खरीदी हुई उनी मंडियों में हुई तो क्या कोई समझदार इस बात को स्विकार करेगा कि MSP बंद हो जाएगी और इसलिए मैं कहता हूँ इससे बड़ा कोई जूठ नहीं हो सकता इससे बड़ा कोई शरियंत्र नहीं हो सकता और इसलिए मैं देश के प्रतेक किसान को इविश्वाद दिलाता हूँ कि पहले जैसे MSP दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी MSP न बंध होगी न समाप्त होगी साथियो अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूँ वो दूद का दूद और पानी का पानी कर देंगे पिछली सरकार के समय गेहू पर MSP थी 1400 रुपिय प्रतिक विंटल हमारी सरकार प्रतिक विंटल गेहू पर 1975 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी 1310 रुपिय प्रतिक विंटल हमारी सरकार प्रतिक विंटल धान पर करीब 1870 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार में ज्वार पर MSP की MSP थी 1520 रुपए प्रतिक विंटल हमारी सरकार ज्वार पर प्रतिक विंटल 2640 रुपए MSP दे रही है पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी 1950 रुपए हमारी सरकार प्रतिक विंटल मसूर दाल पर 5100 रुपए MSP दे रही है पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी 3100 रुपए है हमारी सरकार अब चने पर प्रतिक विंटल 5100 रुपए MSP दे रही है पिछली सरकार के समय तूर दाल पर MSP थी 4,300 तैताली सो रुपिय प्रतिक्विंटल हमारी सरकार तूर दाल पर प्रतिक्विंटल 6,000 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय मुंग दाल पर MSP थी 4,500 रुपिय प्रतिक्विंटल हमारी सरकार मुंग दाल पर करीब 7,200 रुपिय MSP दे रही है साथियों यह इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार MSP समय समयर पर बढ़ाने को कितनी तवज्जो देती है कितनी गंभीरता दे देती है MSP बढ़ाने के साथी सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि जादा से जादा अनायच की खरीदारी MSP पर की जाए पिछली सरकार ने अपने पांच साल में किसानों से लगबग सत्रा सो लाख मैट्रिक तन धान खरीदा था क्यांकड़े याद रखना हमारी सरकार ने अपने पांच साल में तीन हजार लाख मैट्रिक तन धान किसानों से MSP में खरीदा करीब करीब डवल पिछली सरकार ने अपने पांच साल में करीब पोने चार लाख मैट्रिक तन तिलहन खरीदा था हमारी सरकार ने अपने पांच साल में चपन लाख मैट्रिक तन से जादा MSP पर खरीदा है अब सोचिए कहां पोने चार लाख और कहां चपन लाख यानि हमारी सरकार ने न सिर्फ MSP में वृद्धी की बलकि जादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को MSP पर खरीदा है इसका सबसे बड़ा राब यह हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं जादा पैसा पहुचा है पिछली सरकार के पांच साल में किसानों को धान और गेहूं की MSP पर खरीदने के बढ़ले में 3,74,000 करूर रुपिय मिले थे हमारी सरकार ने इतने ही साल में गेहूं और ध्यान की खरीद करने किसानों को आठ लाग करोड रुपिय से जादा दिये साथियों राज नीती के लिए किसानों का उपियोग करने वाले लोगों ने किसान के साथ क्या वर्ताव किया इसका एक और दरन है दलहन की खेती 2014 के समय को यार कीजिए किस प्रकार देश में डालों का संकर था देश में मचे हाहारकार के बीच दाल विदेशों से मंगाई जाती थी हर रसोई का खर्च दाल की बढ़ती किमतों के साथ बढ़ रहा था जिस देश में दुनिया में सबसे ज़्यादा दाल की खपत है उस देश में दाल पैदा करने वाले किसानों को तबह करने में इन लोगों ने कोई कसर नहीं काय रखी थी किसान परेशान था और वो मौज ले रहे थे जो दूसरे देशों से दाल मंगवाने के काम में उनको मजा आता था यह बात मैं मानता हूं कि कभी कभी कभार प्राकृति के आपदा आ जाए अचानक कोई संकर आ जाए तो विदेश से दाल मंगवाई जा सकती है देश के नागरिकों को बुका नहीं रखा था लेकिन हमेशा ऐसा क्यों हो साथ क्यों यह लोग दाल पर जादा MSP भी नहीं देते थे और उसकी खरीद भी नहीं करते थे हालत यह थी कि 2014 से पहले के पांच साल उनके पांच साल उन्होंने सिर्फ डेड़ लाक मेट्रिक दन डाल की किसानों से खरीदी सिर्फ डेड़ लाक मेट्रिक दन डाल खरीदी जब 2014 में हमारी सरकार आई तो हमने नीती भी बड़ली और बड़े निर्ने भी लिये हमने किसानों को भी डाल की पैदावर के लिए प्रोचाहित किया भाई और बहनों हमारी सरकार ने किसानों से पहले की तुल्णा में 112 लाक मेट्रिक टन बैद दुबारा बोलता हूँ 112 लाक मेट्रिक टन डाल मेट्रिक पर खरीदी सोचिए बेड़ लाक उनके जमाने में वहाँ से हम सीधे ले गए 112 लाक मेट्रिक टन उन लोगों ने अपने पांच सालों बैद डाल किसानों को डाल पैदा करने वाले किसानों को कितना रुपिया दिया साड़े 600 करोड रुपिय है हमारी सरकार ने क्या किया हमने करीब करीब पच्चास हजार करोड रुपिय दाल पैदा करने वाले किसानों को दिया कहां 600 करोड और कहां 50,000 करोड आज दाल के किसान को भी जादा पैसा मिल रहा है दाल की कीमतें भी कम हुई है जिससे गरीब को सीधा फाइदा हुआ है जो लोग किसानों को ना MSP दे सके ना MSP पर डंग से खरीच सके वो MSP पर किसानों को गुमरा कर रहे है साथियों कुरुसी सुधारों से जुड़ा एक और जूट फैलाया जा रहा है APMC याने हमारी मंडियों को ले करके हमने कानून में क्या किया है हमने कानून में किसानों को आजादी दी है नया विकल्प दिया है अगर देश में किसी को साबुन बेच रहा हो तो सरकार ये तय नहीं करती कि सरफ इसी दुकान पर बेच सकते हो अगर किसी को स्कूटर बेचना हो तो सरकार ये तैं नहीं करती कि सिर्फ इसी डीलर को बेच सकते हो लेकिन पिछले सब्तर साल से सरकार किसानों को ये जरूर बताती रही है कि आप सिर्फ इसी मंडी में अपना अनाज बेच सकते हो मंडी के अलावा किसान चहा कर भी अपनी फसल कहीं और नहीं बेच सकता था नए कानून में हमने सिर्फ इतना कहा है कि किसान अगर उसको फाइदा नजर आता है तो पहले की तरह जाके मंडी में बेचे और बहार उसको फाइदा होता है तो मंडी के बहार जाने का उसको हग मिलना चाहिए उसकी मर्जी को क्या लोक तंद्र में मेरे किसान भाई को इतना हग नहीं हो सकता है अब जहां किसान को लाब मिलेगा वहां वो अपनी उपज बेचेगा मंडी भी चालू है मंडी में बेचा करके बेच सकता है जो पहले था वो भी कर सकता है किसान की मर्जी पर करेगा बलकि नए कानून के बाद तो किसान ने अपना लाब देखकर अपनी उपज को बेचना शुरू भी कर दिया है हाली में एक जगे पर धान पैदा करने वाले किसानों ने मिलकर एक चावल कमपनी के साथ समझोता किया है इससे उनकी आमदनी 20 प्रतिशत बड़ी है एक और जगह पर आलू के 1000 किसानों ने मिलकर एक कमपनी से समझोता किया है इस company ने उन्हें लागत में 35% जादा की guarantee दी है एक और जगह की खबर में पढ़ा रहा था जहां एक किसान ने खेत में लगी मिर्च और केला सीधे बाचार में वेचा तो उसे पहले से दो गुनी कीमत मिली आप मुझे बताईए देश के प्रते किसान को ये लाप ये हक मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए किसानों को सिर्फ मंडियों से बात कर बीते दसकों में जो पाप किया गया है ये कृशी सुधार कानून उसका प्रायस चीत कर रहे हैं और मैं फिर दो रहता हूँ नए कानून के बात छे मेने हो गया कानून लग हो गया हिंदुस्तान के किसी काउने में कहीं पर भी एक भी मंडी बंद नहीं हुई है फिर क्यों जूट फैलाए जा रहा है सचाई तो यह है कि हमारी सरकार एपी एमसी को आदूर रिख बनाने पर उनके कंप्यूटी करान पर पान सो करोड रुपिय से ज़्यादा खर्च कर रही है फिर यह एपी एमसी बंद किये जाने की बात कहां से आई बिना सहर पर बस जूट फैलाओ बार बार बोलो साथ क्यों नए कुरुसी सुधारों को लेकर तीसरा बहुत बड़ा जूट चल रहा है फार्मिंग एग्रिमेंट को लेकर देश में फार्मिंग एग्रिमेंट का कोई नई चीज नहीं है क्या कोई नया कानून बना कर हम अचानक फार्मिंग एग्रिमेंट को लागू कर रहे हैं जी नहीं, हमारे देश में बर्सों से फार्मिंग एग्रिमेंट की ववस्ता चल दही है, एक दो नहीं, बलकि अनेग राज्यों में पहले से फार्मिंग एग्रिमेंट होते रहे हैं। अभी किसी ने मुझे एक अख़बार की रिपोर्ट बेजी, आठ मार्च दो होजार उननीस की, उसमें पंजाब की कॉंग्रेस सरकार, किसानों और एक मल्टिनेशनल कंपनी के बीच, आठ सो करोर रुपिये के फार्मिंग एग्रिमेंट का जश्न मना रही हैं। इसका स्वागत कर रही है। पंजाब के मेरे किसान भाई बेहनों की खेती में जादा से जादा निवेश हो, ये हमारी सरकार के लिए भी खुशी की बात है। साथियों, देश में फार्मिंग एग्रिमेंट से जुड़े पहले जो भी तौर तरीके चल रहे थे, उसमें किसानों का बहुत जोखिम था। बहुत रिश्ट था। नए कानून में हमारी सरकार ने फार्मिंग एग्रिमेंट के दोरान किसान को सुरक्षा देने के लिए कानूनी प्रावधान किये। हमने तय किया है कि farming agreement में सबसे बड़ा हीत अगर देखा जाएगा तो वो इस किसान का देखा जाएगा हमने कानूनन तय किया है कि किसान से agreement करने वाला अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं पाएगा जो किसान को उसने वादा किया होगा वो sponsor करने वाले को वो भागिदार को उसे पूरा करना ही होगा अगर नए किसान कानून लागू होने के बाद कितने ही उदान सामने आ रहे हैं जहां किसानों ने अपने इलाके में SDM से सिकायत की और सिकायत के कुछी दिन के भीतर किसानों को अपना बकाया मिल गया साथियों फार्मिंग एग्रिमेंट में सिर्फ फसलों या उपज का समझोता होता है जमीन किसान के ही पास रहती हैं एग्रिमेंट और जमीन का कोई लेना देना नहीं है प्राक्रू के दिख आपदा आ जाएं तो भी एग्रिमेंट के अनुसार किसान को पूरे पैसे मिलते हैं नए कानुनों के अनुसार अगर अंचानक याने जो एग्रिमेंट तय हुआ है लेकिन जो स्पांसरर है जो भागिदार है जो पूंजी लगा रहा है और अचानक मुनाफ़ा बढ़ गया और किसान के कॉंट्रेक में तो कम पैसा है लेकि मुनाफ़ा बढ़ गया तो इस कानुन में ऐसा प्रावदान है कि जो बड़ा हुआ मुनाफ़ा है किसान को उसमें से भी कुछ हिस्सा देना पड़ेगा साथियों, एग्रिमेंट करना है या नहीं करना है ये कोई कंपल्सरी नहीं है ये किसान की मर्जी पर है वही किसान चाहेगा तो करेगा नहीं चाहेगा तो नहीं करेगा लेकिन कोई किसान के साथ बेइमानी न कर दे किसान के भोलपन का फाइदा उठा रहना ले इसके लिए कानून की विवस्ता की गई है नए कानून में जो सक्ती दिखाई गई है वो स्पॉंसर करने वाले के लिए हैं किसान के लिए नहीं है स्पॉंसर करने वाले को एग्रिमेंट खत्म करने का अधिकार नहीं है अगर वो एग्रिमेंट खत्म करेगा तो उसे भारी जुर्माना किसान को देना होगा लेकिन अब वही एग्रिमेंट किसान समाप्त करना चाहे तो किसी भी समय बिना जुर्माने के वो किसान अपना फैसला ले सकता है राज्य सरकारों को मेरा सुजाव है कि आसान भाषा में आसान तरीके से समझ माने वाली फार्मिंग एग्रिमेंट उसका एक खाका बना करके किसानों को देखे रखना चाहिए ताकि कोई किसान से चीटिंग न कर सके साथियो मुझे खुशी है कि देज भर में किसानों ने नए कुरुशी सुधारों को न सिर्फ गले लगाया है बल्कि ब्रह्म फैलाने वालों को भी सीरे से नकार रहे है जिन किसानों में अभी थोड़ी सी भी आशन का बची है उनसे मैं फिर से कहूँगा कि आप एक बार फिर सोचिए जो हुआ ही नहीं है जो होने वाला ही नहीं है उसका भ्रह्म और डर फैलाने वाली जमात से आप सतर्क रहे कि ऐसे लोगों को मेरे किसान भाईयों बैनों पहचानिये इन लोगों ने हमेशा किसानों से दोखा दिया है उनको दोखा दिया है उनका इस्तेमाल किया है और आज भी यही कर रहे हैं मेरी इस बातों को इसके बाद भी सरकार के इन प्रयासों के बाद भी अगर किसी को कोई आशंका है तो हम सर जुका कर किसान भाईयों के सामने हाद जोड़कर बहुती विनम्रता के साथ देश के किसान के हित में उनकी चिंता का निराकरन करने के लिए हर मुद्दे पर बात करने के लिए तयार हैं देश का किसान देश के किसानों का हित हमारे लिए सरवोच्च प्रात्मिक्ताओं में से एक है साथियों आज मैंने कई बातों पर विस्तार से बात की है कई विशों पर सच्चाई देश के सामने रखी है अभी 25 दिसंबर को स्रद्दे अटल जी की जन्मजेंती पर एक बार फिर 22 विशे पर देश भर के किसानों के साथ विस्तार से बात करने वाला हूँ उस दिन पी एम किसान सम्मान निधी की एक और किस्त करोरों किसानों के बैंक खातों में एक साथ ट्रांस्पर की जाएगी भारत का किसान बदलते समय के साथ चलने के लिए आत्मनिर पर भारत बनाने के लिए मेरे देश का किसान चल पड़ा है नए संकल्पों के साथ नए रास्तों पर हम चलेंगे भी और यह देश सफल होगा यह देश का किसान भी सफल होगा इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार मद्द्देश सरकार का अभिनदन करते हुए आज मद्द्देश के लाखों लाखों किसानों के साथ मुझे अपनी बाते बताने का मोका मिला इसके लिए सब का अभार वेक्त करते हुए मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुपका अबना देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें